आज हम आपके साथ एक ऐसे अचार की रेसिपी शेयर करने वाले हैं जिसे आप तुरंत बनाकर तुरंत खा सकते हो। इसके लिए आपको हफ्तों तक का वेट भी नहीं करना पड़ेगा, आप इसे साल भर तक स्टोर भी कर सकते हो। आज हम शेयर करने वाले हैं कटहल, आम, लहसुन, अदरक और मिर्च का मिक्स अचार। बहुत जल्दी बनकर तैयार होता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। इस मज़ेदार अचार की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर वीडियो अच्छी लग जाए तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। आज हम कटहल का मिक्स और इंस्टेंट अचार बनाएंगे और इसके अंदर बहुत ही बढ़िया से मज़ेदार फ्लेवर्स देंगे लहसुन, अदरक और मिर्च के। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी अचार बनता है। इस अचार को बनाने में हम 500 ग्राम के करीब कटहल लेंगे। कटहल ना ही ज़्यादा बड़ा होना चाहिए ना ही बहुत ज़्यादा छोटा, एकदम मीडियम साइज़ का कटहल लेंगे। इसे छील और काट लिया है। उसके बाद इसे हमने हाफ बॉईल किया है। हाफ बॉईल यानी कि एक सीटी आने के पहले पहले गैस के आंच को बंद कर देंगे और इसे प्रेशर से बाहर निकाल लेंगे। इसे हमने थोड़े से नमक और पानी के साथ बॉईल किया था ताकि कटहल के हर रेशे में नमक का भी फ्लेवर हो। कटहल को आप खुले बर्तन में भी पाँच से सात मिनट पका सकते हैं। बस आपने कटहल को गलाना नहीं है या बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। कटहल का अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने, इसके लिए हम इसके अंदर कुछ फ्लेवर्स ऐड करेंगे। सामान्य तौर पर जब भी हम कटहल का अचार बनाते हैं तो खटास के लिए आमचूर पाउडर यूज़ करते हैं। अब चूँकि गर्मियों का सीज़न है और गर्मियों में कच्ची कैरी अच्छी किस्म की मार्केट में आने लगती है, तो हम इस अचार के अंदर फ्रेश कच्चे आम का यूज़ करेंगे। 25 से 30 कलियाँ लहसुन की यूज़ करेंगे छीलकर और 10 से 15 हरी मिर्च या फिर तीखा आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐड कीजिएगा। 50 से 60 ग्राम के करीब अदरक का इस्तेमाल करेंगे। इन सभी चीज़ों को हमने धोकर सुखा लिया है। इन सभी चीज़ों को छीलने के बाद हमने बारीक क्रश कर लिया है मिनी चॉपर या फिर हैंड चॉपर के अंदर। आप इन्हें मिक्सी के अंदर भी पल्स मोड पर क्रश कर सकते हैं। पल्स मोड यानी कि मिक्सी को रुक रुक कर चलाइए, एक सेकेंड के लिए चलाइए, फिर रुक जाइए, फिर चलाइए। ऐसे सभी चीज़ों का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है। कुछ कच्ची कैरी को हमने ऐसे छोटे टुकड़ों में डाइस कर लिया है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं अचार के अंदर। सेम ऐसे ही हमने कटहल के रेशे भी तैयार करने हैं। कटहल के रेशे अलग करने हैं। इसके लिए आपने मिनी चॉपर या फिर हैंड चॉपर का इस्तेमाल करना है या फिर मिक्सर जार के अंदर कैसे आप कर सकते हैं। इसे भी हम पल्स मोड पे तैयार कर लेंगे। यहाँ पर आपको कटहल के रेशे बहुत ही अच्छे मिल जाएंगे। एक सेकेंड चलाइए, रुक जाइए एंड then same ऐसे ही रिपीट कीजिए। बहुत ज़्यादा मिक्सी को चलाना नहीं है देर तक, अदरवाइज़ इसका पेस्ट बन जाएगा। कटहल को एक प्लेट के अंदर शिफ्ट करेंगे और इसके अंदर ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच के करीब नमक और एक चौथाई छोटी चम्मच भरकर हल्दी पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे पूरे कटहल के रेशों के ऊपर। उसके बाद इसे अच्छी धूप दिखा देंगे एक दिन की या फिर चार से पाँच घंटों की। उसके बाद ही हम इसका अचार बनाएंगे ताकि अचार लंबे समय तक ख़राब ना हो, कम तेल के अंदर भी अचार लंबे समय तक टिके। एक बोल ले लेंगे और इसके अंदर क्रश किए हुए सभी चीज़ें ऐड कर लेंगे। इन्हें भी हम चार से पाँच घंटों की धूप दिखा देंगे। इसके पहले इसके अंदर हम एक चम्मच भर के हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर हम नमक नहीं ऐड करेंगे, अदरवाइज़ आम के टुकड़े काफ़ी सारा पानी रिलीज़ कर देंगे। हमें इसका पानी नहीं चाहिए। इसे अच्छे से धूप दिखा लेंगे ताकि ये ड्राई हो जाए। उसके बाद हम इन सभी चीज़ों को अचार में शामिल करेंगे। जब तक ये सभी चीज़ें ड्राई होती हैं, आइए इसके मसाले देख लेते हैं। बहुत ही कम मसाले जाएंगे इस अचार के अंदर।
एक बड़ा चम्मच सौंफ, आधे छोटे चम्मच मेथी दाना, आधी छोटी चम्मच साबुत जीरा और एक चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन ऐड करेंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच इसके अंदर साबुत काली मिर्च ऐड कर लेंगे। अब इन सभी मसालों को हल्की आंच पे भून लेंगे। चूल्हे की आंच को चालू करेंगे और मसालों को हल्के आंच पे तब तक भूनेंगे जब तक कि इनमें से अच्छे से खुशबू ना आने लग जाए और इनका कलर चेंज ना हो जाए। मसालों को भून लेने से दो फ़ायदे होते हैं। एक तो अचार आपका टेस्टी बनता है, दूसरा अचार आपका लंबे समय तक ख़राब नहीं होता। मसाले भुन चुके हैं, इनमें से अच्छे से खुशबू आने लग गए हैं, इनका कलर भी हल्का सा चेंज हो चुका है। गैस की आंच को बंद करेंगे और चूँकि पैन अभी गर्म है तो इसके अंदर एक बड़ा चम्मच राई दाल यानी कि स्प्लिट मस्टर्ड सीड्स ऐड करेंगे। और अगर राई दाल नहीं है आपके पास तो साबुत राई भी ऐड कर सकते हैं। पैन गर्म है और इसे भी अच्छे से सेक लेंगे। उसके बाद इस मसाले को ठंडा करके कोर्सली ग्राइंड करेंगे। इसे साइड रखेंगे और ठंडा होने देंगे। इधर चार से पाँच घंटे बीत चुके हैं और इन सभी चीज़ों में अच्छे से धूप लग चुकी है। सभी चीज़ों को एक मिक्सिंग बोल के अंदर शिफ्ट कर लेंगे और इनके अंदर मसाले ऐड करेंगे। मसालों को हमने दरदरा पीसा है। इन्हें हमने पत्थर की उखली में पीसा है। आप इन्हें मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं। इन्हें ऐड करेंगे और उसके बाद इसके अंदर कुछ एक चम्मच के करीब साबुत मसाले ऐड करेंगे, जिसके अंदर कलौंजी, सौंफ, मेथी और अजवाइन है। ये साबुत मसाले जब सॉफ्ट हो जाते हैं, अचार मैच्योर हो जाता है तो बहुत ही अच्छे लगते हैं अचार के अंदर। हींग ऐड कर लेंगे एक अट्ठाई छोटा चम्मच, काला नमक ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच, दो बड़े चम्मच के करीब साधारण नमक, कश्मीरी लाल मिर्च एक छोटी चम्मच, एक बड़ा चम्मच राई दाल हमने पीस कर ऐड की थी और एक बड़ा चम्मच ही हम साबुत ऐड करेंगे। अब इस अचार के अंदर हम सरसों का गरम तेल ऐड करेंगे। ये एक कप के करीब सरसों का गरम तेल है। इसे अच्छे से तेज़ गरम करना है ताकि इसके अंदर जो पंजेंट फ्लेवर होता है वो ख़त्म हो सके और अचार हमारा इंस्टेंट तैयार हो सके। इसे ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। लहसुन का जो रॉ फ्लेवर है और जो कच्चे मसाले हमने ऐड किए हैं, गरम तेल ऐड करने से लहसुन का रॉ फ्लेवर हल्का सा कम हो जाता है और ये खाने लायक जल्दी तैयार होता है अचार। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर वाइट विनेगर ऐड करेंगे, यानी कि सफ़ेद सिरका एक या दो बड़े चम्मच ऐड करना है। इसे ऐड कर देने से हमारा अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाता है। साथ ही साथ यह हमारे अचार को प्रिजर्व करेगा, ख़राब नहीं होने देगा लॉन्ग टाइम तक। ये सफ़ेद सिरका आप घर पे बहुत ही कम पैसे में आसानी से बना सकते हैं, सिर्फ दो चीज़ों से। यदि आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट कीजिएगा। सभी चीज़ें आपस में अच्छे से हमने मिक्स कर ली हैं। अब इस बोल को हम एक दिन की धूप दिखाएंगे, कपड़ा बांधेंगे ऊपर से और इसे धूप पे रख देंगे। जब आप इस बोल को धूप पे रखेंगे तो आप चम्मच से इसे थोड़ा ऊपर नीचे कर दीजिएगा ताकि चारों तरफ से इसे अच्छे से धूप मिल सके और इसके अंदर का मॉइस्चर हल्का फुल्का जो रह गया वो ख़त्म हो जाए। ऐसा करने से होंगे दो फ़ायदे। पहला तो आपको अचार के अंदर तेल कम इस्तेमाल करना पड़ेगा और दूसरा फ़ायदा ये कि कम तेल में आप ये अचार को लॉन्ग टाइम तक प्रिजर्व कर पाएंगे। ये अचार जल्दी ख़राब नहीं होता कम तेल में भी। अचार को एक दिन की धूप दिखाने के बाद इसे कांच के मर्तबान में रखिएगा। कांच का जार अच्छे से साफ़ सुथरा और सूखा होना चाहिए। लीजिए तैयार है हमारा कटहल का मिक्स अचार। इसे आप तुरंत खाना शुरू कर सकते हो, लेकिन आप इसे दो से तीन दिन के बाद खाइएगा। किसी भी अचार के अंदर जो हम मसाले ऐड करते हैं ये मैच्योर होने में दो से तीन दिन का समय ले लेता है, तो इसे सॉफ्ट होने दीजिए, उसके बाद इसे एंजॉय कीजिए। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you.